श्रीराम लला आयोध्या में बन रहे भवे मंदिर में 22 जन्वरी को विराजेंगे यह आयोध्या में राम जन्म भूमी कैmpaस है जिसके आठे कड में राम मंदिर का परकोटा है इसी के भीतर करीब तीने कल में मुख्यमंदिर बन रहा है ये है नागर शेली में बना श्री राम मंदिर इसके शिकर की उचाई 161 फीट है मंदिर तीन मंजिला है हर मंजिल की उचाई 20 फीट है जिस चबूत्रे पर मुख्य मंदिर बन रहा है उसके लंबाई 388 फीट और चौड़ाई 250 फीट है ये मंदिर का परकोटा है इसमें 6 मंदिर और भी है गरेश, सूर, शिव, भगवती, हनुमान और अनपूर्णा परकोटे से हूते हुए मुख्य मंदिर परिसर में प्रवेश के चार रास्ते हैं आईए अब मंदिर परिसर में चलते हैं हम पूर्व दिशा से प्रवेश कर रहे हैं बोलिए जैस या राम और घंटा बजाईए सामने श्री राम लला का मुख्य मंदिर दिख रहा है इससे पहले पूरे मंदिर परिसर को देख लेते हैं ये परकोटे का गलियारा है 732 मिटर लंबा और 4 मिटर चौड़ा राम लला का परिक्रमा पत भी है अब मुख्य मंदिर में चलते हैं हम पहुँच चुके हैं सीधवार पर यहां से सीधा देखिए आपको गरब गरे के बाहर की जलक दिख रही होगी इस मंदिर के सभी स्थम्ब और आकृतियां राजस्थान से लाए गुलाबी पत्थर के बने हैं भगवान का इस्मरण करते हुए घंटा बजाईए अब आगे बढ़ते हैं सीधवार से आगे पांच मंडप हैं सबसे पहले निध्य मंडप यह भजन किर्दन के लिए बनाया गया है इसके आगे रंग मंडप से हूते हुए आप गूर मंडप में पहुँचेगे गूर मंडप की बाई और किर्दन मंडप बनाया गया है गूर मंडप से दाई और देखिए यह प्रातना मंडप है शद्धालू कूर मंदब तक ही जा सकते हैं इससे आगे गर्बग्रिया है जहां राम लला विराजेंगे राम लला के कपाट अभी बंध है 22 जनवरी को दोपार साड़े बारा बजे प्रान प्रतिष्ठा के साथ ही गर्बग्रिया के कपाट खुल जाएंगे और राम लला दर्शन देखे आप राम लला के विशिष दर्शन के लिए आमन दूत हैं आप श्री राम लला को भूल और प्रताज अर्पित कर पाएंगे श्री राम जोती जला पाएंगे